Bugün विस्वल sw인 कि आज की जो हमारी क्लास है इसमें हम practical question नंबर 194 करने वाले हैं practical का question 024 से लिए лежing और की simple quOne- contrary pattern बनाना है हुआ और आप देखेंगे कि 25 सेम पैटन है 26 सेम पैटन है केबल अंतर यह है कि यहां पर यह फॉर लूपस बना हुआ है यह वाइल से बना है और तीसरा वाला डुल से बना है और फॉर को वाइल में कैसे पर्मृला करते हैं यह अलगा है बहुत जञे चेंज सबसे इंपर्ट इस घ्या अपर डूर्न का करें है यह देख है इन सभी पैटर्स को सहजता से सी बनाता है why यह कर सकते हैं यह पर पर चरप उनय चाहिता को बनाने का दो इस अतनल सते हैं यह जुँज्ट करना संव पहला दो श्ट्रक्टर होते है उसमें आपको यह रहुत अब्यव होता शब्सach एक दूसरा structure है जिसमें इस type का structure होता है तीन लूप होते हैं एक बाहरी जो लूप है वो रो के लिए होता है और ये column 1 और column 2 के लिए होते हैं दो रूप ठीक है तो हम कैसे सबसे पहला काम होता है है डिसाइड करना कि हमारा जो ये pattern है वो इस structure में जायगा कि इस structure में जायगा तो इसका एक rule है अगर left side में कोई भी pattern touch है जैसे ये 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 चारो जो pattern है कि लेफ्ट साइड में ऐसे टच किये हुए हैं तो ये इसमें दो लूप वाला structure लगेगा और वैसे ही इसमें भी left side में touch है इसमें इसमें भी सिर्फ ये दोनों जो हैं जो हैं जो इसमें left side में touch नहीं है ये दोनों जो हैं वह तीन वाले प्रोग्राम से बनेंगे और वह वाइल हो दो पिर भी हो सकते हैं यह मैंने श्ट्रक्टर बताया चलिए कोड में आते हैं सीधा सिम्पल यहां पर इसो कोड करते हैं पहला वाला तो आपको सिम्पल यह देखना है कि दो पनेगा एक हो गा रो कैं और एक होगा कोलं का लीए हाँ क्लाँ इसद नहीं मुई चैंड इसको बता घुच्छा अब मय जाना तो इसको पलब करें और है इसमें इसमें यहां पर करते हैं पे-पहले थोड़ा सा बढ़ा कर लेते हैं तक को दिखाई दे और यहां पर मैं एक बटन बनाता हूं लिख देता हूं जिसमें लिख希望 यानि एक लिख सकते हैं पैंटन वन लूप करता हूं और दो लूप आपको करना है चुपसे पहले लिख़ए, dim.r. इस लिखैंगे हम भी रor कॉलम की लिए हमको बनाता है और एक लूप बनागा हुआ फौर ऐको टू ब然टू फाइवこれは बाहरी लूप यहां पर यहां पर प्रिंट हमारा पैटर्न है इसको हम प्रिंट कर देंगे यहां पर रोगा प्रिंट इस ट्रक्चर हमारा रेडी है दो लूप वाला इसको मैंने फ्रोजर पहले पिस तरीके से बताया था कि यह लूप होता है और उसके अंदर एक और लूप होता है यह होता है रो के लिए और यह होता है पॉल यह पैटर्न को चेंज करके और यह से लंडोए। बाहृसर रेज को राते है तो आप देखने वाले हैं की इस इसे सब्सक्ता और वाले कि आ ज yeter रहा है किसके की और यह मज़ें से क्या हो रहा है वाइं कि है पर semicolon लगाना होता है तो slash n जो है वो एक्टिव हो जाता है आपका यानि कि लाइन चेंज वह नहीं बंद हो जाती है कि लेशन यहां लगाने है कि लेशन को रूपने के लिए तो यह कोड हमारा रेडी है और यह हमारा आउट्पुट आ गया है फर्स्ट वाला जो हम यहां पर देख रहे थे यह वाला जो आउट्पुट है वा गया है पांच गो और पांच कॉलम का ठीक है पहला पैटन बन गया है अब हम दूसरे पैटन के उपर जाते हैं यह वाला पैटन बनाना है तो इसमें सबसे पहले लॉजिक आपको निकालना है कि रो कितना है रो इक्वल टू है यहां पर 1, 2, 3, 4, 5 और कॉलम इक्वल टू कुतना है? 5 रो 5, कॉलम 5, clear है? तो इससे क्या हो रहा है आपको? कि रो 5 और कॉलम 5 है लेकि आप देखिए कि रो नमबर 1 पे एक कॉलम है, रो नमबर 2 पे दो कॉलम है तो जो कॉलम की संख्या है वो डिपेंड कर रही है रो पर, तो कुछ भी नहीं करना है हमारा जो कोड है उसमें ज़्यादा चिंजिस नहीं करना है सबसे पहले में एक नया बटन यहां पर बना लेता हूँ, P2, P2 बटन मैंने बनाया P2 ठीक है, अब आप यहां पर थोड़ा सा चेंज करेंगे, P2 में मैंने क्या किया, P1 का पूरा कोड यहां से कॉपी कर लिया, सेम टू सेम और पेश कर दिया यहां पर कुछ भी चेंज नहीं करना है, सिर्फ क्या करना है, रो और कॉलम की संख्या 5 पहुंच है, तो कॉलम की संख्या जो है वो रो पे डिपेंड करेंगे, R लिख देना है क्योंकि जितने रो रहेंगे उतना ही कॉलम बनेगा, सिर्फ यह पांच मिटा के R लिखना अब देखिए क्या होता है, यह वाला पैटन है, ठीक है, तो जब आप इस पर फिल्ट करेंगे तो यह वाला पैटन बनेगा, यहां पर जो दिख रहा है, पहला पैटन था P1 वाला और यह टेकन पैटन है P2 वाला, क्लियर रहता है, दो बटन बन गए, अब इसमें ही आप फ़ोड़ा सा चिंजिस करिए, और तीसरा बटन बनाते हैं, ठीक है, तीसरा बटन बनाते हैं हम दो यहां पर, अब आपको है, अब समझ में आ रहा है, वाख हिटने बटन बनेंगे, एक, दो, तीन, चार, पांट, छे, साथ, आठ बटन बनेंगे वहां का, ठीक है, और अगर पुराने इसको क्लियर करना है, तो CLS भी लिख सकते हैं, अब क्लियर स्क्रीन जैसे काम करता है, ठीक है, आपका जो तीसरा पैटर्न है, वो देखे, इसका जेस्ट उल्टा है, तो ये तीसरा पैटर्न बनाने के लिए लॉजिक क्या होगा, हमारा देखे, यहाँ पर रो पी संख्या कितनी है, पांच, पांच, आपको दिख रहा है, रो पांच और कॉलम पांच, लेकिन रो की इस हुआ है, तो चार कॉलम, तीसरा रो है, तो 3 कॉलम, रो बढ़ रहा है, इसमे रो बढ़ रहा है, तो इस फॉर्मुला को अप्लाई कर दू, कुछ नहीं करना है, आपको शुप चाप, यह वाला कोड आपको कॉपी पेस्ट करना है, यह बादा यहाँ पर आर लिखा है, महाँ पर मैं लिखूंगा 6-R 6-R क्यों जब 6-R इसले लिखे हैं कि एगर row की value 1 होगी तो column की value क्या होगी 6-1 यानि की 5 जब row की value 2 होगी तो यह क्या होगा 6-2 इक्वल टू 4 इस जो मैंने बताया हुआ आपको समझ में आ रहा होगा कि जब row की value 1 है तो column की value क्या होगी 6-1 यानि की 5 जब row की value यानि second row होगा तो column क्या होगा 6-2 यानि की 4 यानि की यह कम हो रहा है और यह बढ़ रहा है तो कुछ भी नहीं किया मैंने बत 6-R लिख दिया यहां पर तो यह मेरा तीसरा pattern जो है वो generate हो गया मैंने यहां पर तीसरा pattern जनरेट कर दिया अच्छ ओके कोड़ी नहीं कियें कि अभी इस कोड़ को हम copy करेंगी और यहां पर आर ही रहने देते हैं और तीसरे बटन में कोड़ करते हैं यहां पर और इसमें यह 6-R होगा तो यह 3rd वाला pattern हमारे पास बन के आगे है इसका कोड़ यह है ऐसे ही हम लोग 4th वाला बनाते हैं 4th वाला देखिए आपको इसमें कुछ नहीं करना है यह वाला और यह वाला pattern सेम है बस जो star है उसके जागा 123 प्रिंट हो रहा है यहां पर अब देखना है को करना क्या है कि यहां पर row की संख्या है 5 column की संख्या है 5 लेकिन यहां पर पहले row में 1 आ रहा है पहले row में 1 आ रहा है दूसरे row में 2 आ रहा है तीसरे row में 3 आ रहा है यानि कि row को प्रिंट कर रहा है है इसको प्रिंट हो रहा है इस और देन पूर कि बदले व बिलार इस कोपी करते है उड़ पैटन से ट्प dynasty कुघ स्चुआ वह ओपन करने वाला हूं। सब है जो मेरा था पी 1, पी 2, पी 3 तो मैं सबसे पहले एक चौथा बटन बनाऊँगा पी 4 ऐसे पी 8 तक जाएगा पी 4 बनाया मैंने और पी 2 को कॉपी करना है मुझे पी 2 खोला यह पी 2 है इसको कॉपी किया मैंने फिर इसको बंद किया इसको खोला और यहां पे पेस्ट कर दिया राइट क्लिक पेस्ट कोड आ गया सिर्फ यह जो इसको मिला के मुझे मिटा के क्या लिखना है रो अब रो क्योंकि एक वैवियेबल है इसलिए डबल कोट नहीं रहेगा इसलिए बन गया हमारा 1, 1, 2, 2, 3, 3 अगर यहीं पर आप सी लिख देंगे तो मिटा के सी लिख देते हैं तो क्या होगा देखो 1, 1 पहले कॉलम में वन आ रहा है दूसरे कॉलम में टू आ रहा है ठीक है और यह आपका अगला असाइन्मेंट हो सकते है यह है रिवर्स डिरेक्शन में अगरा साइन्मेंट है ठीक है चलिए यह बन गया तो हमारा यह वाला पार्ट है वह कंप्लीट हो चुका है इसमें हम रो लिखना था हूं को यह फोर्थ वाला पैटन बन गया अब आते हैं फिप्थ वाले पैटन पर यह जो फिप्थ वाला पैटन है इसमें क्या है इसका पैटन है वह इसके जैसे जासे मैच आँज तो स्यम टूसा कॉपी करना है केवल वहाँ पर प्रिंट पैटन को चेंज करना होगा तो रो की संख्या है पांच, कॉलम की संख्या है पांच और एक relation यह कि रो जब बढ़ रहा है तो कॉलम कम हो रहा है जो यहां पर भी हो रहा था, उसका कॉल हमने कर रखा है पहले से अब आपको देखना है कि पहले रो में 1 दिख रहा है दूसरे रो में 2 दिख रहा है तूसरे रो में 3 दिख रहा है चौते रो में 4 दिख रहा है यहां 5 दिख रहा है तो मतलब रो की संख्या परिंट हो रही है इसको जो काम कॉपी करके इसके साथ यहां लाए थे वही काम यह करना को इस यह दोनों में एक काम धा से महीं काम करना है उनकों चली करते हैं बहुत हे सिंपल से सा चुछा पे कमांड्व बटन बनाएंगे एक है यह वाब करेंगे एकby थी कि में पेश्ट कर देंगे बस इस्तार में टाएंगे रो और यह पर यह वैरीबल है इसलिए सिंगल को ठड जाएगा बस बन गी हमारा प्रोग्राम पांचवा पैटन हमारे पास रेडी है ठीक है अगला आते हैं हम लोग छटबा पैटन सेम यही पैटन है तो यह पैटन है यहां पे कॉलम की संंख्या पूरी है हो भी पहले कोलप में Irkonosky 6 स्मेशर तो कुछ निकरना है सेव को पी बेट करना है यह वाले और यह वाले को कपी पेष्ट करके बना सकते हैं अगर के करना है एक बटन बनाते हैं पी और पी फाइब को कॉपी करते हैं कि पी सिक्स में जाते हैं यहां पर सिर्फ आर लिख है न उसकी जगा सी देना है और देखो आपका पैटन रेडी होगी है आप और अब चाहो तो इसको रिवर्स डारेक्शन में जब सी प्रिंट करा रहे हो तो कि यह लिखना है और यह लिखना है और हमको चाहिए कैसे था ऐसा चाहिए था फाइप चाहिए था तो वहां पर वन हो रहा है तो क्या करोगे यहां पर कुछ नी करना है इसके बाद यह दो पैटन है वो तीन तीन लूप वाले हैं इनको हम पार्ट तू वाले वीडियो में देखेंगे लेकिन साथी साथ हम इसको पॉर लूप को वाइल लूप में भी कनवर्ट कर सकते हैं ठीक यह पैटन का हमारा प्रोग्राम था झाल